स्वागत है सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर आज मैं आप लोगों के लिए क्वेशन लेकर आया हूँ विभिन आयू में भासा के विकास का विबरन कीजिए भासा विकास में कारको का विसलेशन कीजिए बड़ा ही important question है विभिन आयू में भासा का विकास यदि बालक का जनम समानेय रूप से हुआ है तो वह करम सह भासा के विकास की विभिन स्थीतियों से गुजरते हुए भासा पर अधिकार कर लेता है यह विकास एक सतत प्रक्रिया है और इसमें विभिन स्थीतियां एक दूसरे से पूरी तरह अलग नहीं की जा सकती यह भी आवशक नहीं है कि ये स्थीतियां सपस्ट रूप से सभी बालकों में निश्चित करम में दिखाई पड़े इसके अतरिक बासा विकास की प्रगती भी सभी आयू में और सभी बालकों में एक सी दिखाई नहीं पड़ती यहां इस पैराग्राप से हमने क्या दिखा कि जब बालक का जनम होता है और उसके बाद जब उसका भासा विकास होता है तो ये सभी बालकों में एक जैसा नहीं होता सभी बालकों में ये अलग अलग हो सकता है मनवैग्यानिक के अनुसार सिसू 13-14 मास की आयू में पहला सबत बोलता है अस्तू बासा के विकास का प्रारम इसी आयू से किया जाना चाहिए इसके पहले की आयू को बासा विकास की स्थिति में तैयारी की स्थिति कहा जा सकता है क्योंकि इसमें भिन भिन परकार की धवनिया और संकेतों की साहता से दूसरों को अपनी बात समझाता है इससे पहले की जो 13-14 वर्स की आयू है उससे पहले की जो वस्त होती है वो केवल बासा विकास की स्थिति की तैयारी होती है बासा के विकास को आयू के अनुसार निम्न तीन कालों में बाटा जा सकता है एक तो दो से तीन वर्ष की आयू में इस आयू में बालक एक दो सब्दों से आगे बढ़कर कहीं सब्दों के वक्या बोलने लगता है और इसमें वो सरोर नामों का अधिक प्रियोग करता है तभी उसे क्या होता है मैं और मुझे का सही प्रियोग नहीं आता इस काल के अंत तक बवोचन और बूतकाल का प्रियोग भी देरे देरे वो सीख लेता है उसके बाद चार से पांच वर्स की आयू चोथे वर्स की आयू तक बालक की वाक्य रचना में काफी सुधार हो जाता है और वह वया करन के नियमों का पालन करता देखा जाता है इस आयू में वह अत्य अधिक बोलता है तरह तरह के परसन पूछता है और जब उसका परसन का उत्तर नहीं भी मिल रहा होता है तब भी वह उसके बाद एक परसन के बाद दूसरा परसन भी उठा लेता है परसन पूछने के कारण उसकी इतनी अधिक जिग्यासा नहीं है जितनी की वह अपनी यह बढ़ती हुई सबद सक्ति के अभ्यास के लिए प्रियास करता है मतलब क्वेस्शन पूछता है लेकिन वो क्वेस्शन पूछने का मतलब उसका यह नहीं है वह उसको उसका अनसर चाहिए उसको तो सबद बंडार अपना बनाना है बाद का बाल्यकाल इसमें बालक प्राथमिक पाट साला में जाने लगता है अब वह अपनी मन्चाई बात बली प्रकार से बोल कर और बात चीत करने में सीखने में बुद्धि मता का प्रियो करके बासा का प्रियो करना सीख जाता है तो ये था हमारा बासा के संबंद में जो उसके तीन हमने कालों में बाटा है उसके बारे इसकी अवस्थाएं क्या होती है अधिकतर मनोवग्यानिक बासा संबंदी विकास में बासा के विभिन पहलों के अनुसार निम्न चार अवस्थाएं मानते हैं एक तो होता है आकलन, कॉम्प्रिहेंसन इससे तात पर यह दूसरों द्वारा कही बात को समझने से है मनोवग्यानिकों के अनुसार बालक की आकलन सक्ती का विकास सब्दों का प्रियोग करने से पहले ही हो चुका है बालक जितने सब्दों को बोल सकता है उससे कहीं अधिक सब्दों को समझ सकता है इसलिए कोई भी बासा सीखने में उसकी बोलने के एक समता की तुलना में उस प्रंतु यह निश्चित है कि अलपायू में बालक सब्दों के अत्रिक भाव वंगिमा और किरियाओं के द्वारा भी दूसरों को अपनी बात समझा सकता है और दूसरों की बात को समझता है बालक को सिखाने में जब सब्दों के साथ संकेत का प्रियोग किया जाता है तो वो बालक उसको और भी ज़ादा अच्छे तरीके से समझ लेता है इन प्रियोगों से हमें यह ग्यात होता है कि चार माँ की आयू में सिशू मनुस्य की आवाज सुनकर सिर गुमाता है माता को पैचान कर मुस्कराता देखा जाता है चार माँ की आयू में बच्चे की क्या किरिया अकलाब होती है छे से आठ माँ की आयू में वह सब्दों को द्यान से सुनता और वैसे बोलने का प्रियास भी करता है और बारा मास की आयू का बालक सरल निर्देश और दाग्याओं का पालन करने में समझ जाता है और पांच-छे वर्ष की आयू में बालक का सबद बंडार प्रियाप्त हो जाता है सबद कोस निर्मान, Building Vocabulary बालक की बासा विकास की स्थितियों में आगलन के पस्चा दूसरी स्थितियों होती है सबद बंडार को बढ़ाने की यह सबद बंडार दूसरे लोगों के दवारा प्रियोग किये गए सबदों को सुनने से बढ़ता है और बालक के सबद बंडार में सामान्य सबदावली और विशिष्ट सबदावली दोनों परकार के सबद देखे जाते हैं सामान्या सबद वे होते हैं जिनका प्रियोग अनेक परिस्तितियों में किया जा सकता है जैसे उठना, बैठना, सोना, जागना, अच्छा, बुराश, त्री, पुरूश और विशिष्ट सबदावली में वे सबद आते हैं ये आपकी ममी है, ये आपके चाचा है, ये आपके ताव हैं, तो सबसे पहले वो संग्या को ही आसानी से सीखता है दूसरी और जिन सबदों का प्रियोग कम होता है, उने वो कठनाई, जिन को सीखने में कठनाई होती है उन सब दो को सीखने में भी वो थोड़ी देरी लगाता है उसके बाद सरो नाम तो बहुत बाद में आते हैं संग्याओं के सीखने में भी कुछ तो बालक बबलाने की स्थिति में भी बोलने लगता है उसके बाद संगे सीखने के बाद बच्चों की बारी आती है किरियाओं को सीखने की जैसे आना जाना उठना बैठना और 17 मा की आयू का जो बालक होता है फिर वो विशेशन सीख लेता है जैसे ठंडा है गरम है अच्छा है बुरा है इस प्रकार की उसके बाद आते हैं उसकी किरिया विशेशन जैसे यहाँ वहाँ कहाँ इत्यादी और बाद में फिर उसका सरवनाम आता है जब वो सीखता है उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है हमारा वाक्य निर्मार्ण थर्द जो पॉइंट है वाक्य निर्मार्ण फोर्मेशन ओफ संटेंसी लगबग डेड़ वर्स की आयू तक बालक केवल एक ही सबत का बोलता है और दो वर्स की आयू तक वह दो से अधिक सब्दों के प्रियोग और दूरे वाक्य बनाने लगता है और च सुद उचारन, क्रेक परनन्सियेशन हर लोग के अनुसार सिसु दूसरों की देखा देखी उचारन करना सीखता है और दूसरों को अगर गलत उचारन करते सुनकर वह भी आसानी से गलत उचारन ही सीख लेता है जितनी आसानी से वह दूसरों के उचारन का नुकरन करता है लगता है और तीन वर्ष की आयू तक उसमें काफी सुधार दिखाई पढ़ता है। उसके बालते हैं हमारा बासा विकास में कारक। एक तो होता है हमारा जो स्वास्ते है। स्वास्ते भी हमारा इफेक्ट करता है कहीं न कहीं। प्रारम के दो वर्षों में अत्यादिक बीमार पढ़ने से बालक की श्थिती पर बहुत बुरा प्रभाव पढ़ता है क्योंकि एक तो उसे अन्या साथियों का संप्रक ने मिलता और दूसरे बोलने की प्रेज़न ने मिलती क्योंकि उसकी आवस्ते हैं बिना बोली ही पूरी हो जाती है और तिसरा उसे बोलने में मना कर दीया जता है तो इस बीमार एकती मतलब यह बच्चा उने पर उसकी जो बाहसा संबंदी विकास वो कम होता है अनुकरन, imitation, बालक में बोलने की किरिया के विकास में अनुकरन का महतवपूरन स्थान, बालक के सामाजिक प्रिवेश के उपस्तिती अन्य लोग जिस प्रकार से बोलते दिखाई पड़ते हैं, बालक उनिका अनुकरन करता है और अपनी बाशा का विकास करता है, उसके बाद को अगर उदा रंके तोर पे बिल्ली दिखा कर और ये बोला जाए, बिल्ली आ गई देखो, तो बालक बिल्ली सबद को भी सीख लेता है, उसकी आकरती को भी देख लेता है, और बिल्ली की पैचान भी कर लेता है, कंडिशनिंग के माध्यम से, उसके बाद मोटिवेशन प पूरी हो जाते हैं, तो वो बोलने का प्रयास नहीं करेगा। के साथ चलता है और जिन बालकों का मानसिक विकास हो पाता है उसमें केवल एक त्याई बालकों में ही बोलने की सक्ति का सामान्य विकास हो पाता है पांच वर्ष के मंद बुद्धी बालक की बोलने की क्योगदा डेड़ वर्ष के सिसु के बराबर पाई जाती है सामान्य बालक की तुलना में तिवर बुद्धि बालक कम से कम चार महीने पहले बोलना शुरू कर देता है सामाजिक आर्थिक स्थिती सोशियो एकोनونικό स्टेटस मौनो अगैनिक सामान्य रूप से यह मानते हैं की अनुकूल सामाजिक आर्थिक स्तर से आने वाले बालकों में निम स्तर के परिवारों में से आने वाले बालकों की तुलना में बाशा सम्बंदी योगेता अधिक होती है यहाँ यह बता रहा है कि जब हमारी आर्थी स्थीति अच्छी होती है तो parents क्या हैं कि पड़े लिखे होते हैं और प्ते बालकों के अंदर भासासमंदी जो विकास है वो बड़े आसानी तरीके से कर सकते हैं और घर के अंदर जो सुक शुईदाईं होती है टेलीफोन है घर के अंदर मालों कम्प्यूटर है घर के अंदर टीवी है तो उन सब से भी बालकी की बासा के उपर प्रभाव पढ़ता है उसके बाद आता है हमारा लिंग बेज सेक्स डिफ्रेंस बासा समबंदी विकास में लड़के और लड़के की तुलना में अध्यांसे सबद बंडार भी लड़कों से कहीं ज़्यादा अधिक होता है और सबदावली वो ज़्यादा जल्दी सीक लेती है लड़कों से यह रिष्टा लड़कियों में काफी बड़ी आयू तक बनी रहती है और बाद में जाकर फिर लड़के अपनी लड़कियों से आगे निकल उसके बाद रहता है हमारा पारिवारिक संबंद। माता पिता का अनुकरन करने का उसर मिलता है और नहीं उन्हें बासात्मक विकास की और द्यान दिया जाता है। उसके बाद लास्ट हमारा जो कॉइंट है आज का वो है दो बासा सीखना। बालक के बासात्मक विकास पर इस बात का भी प्रभाव पड़ता है कि सैस्वा वास्ता में उसे गर में एक बासा शीखनी पड़ती है या दो बासा शीखनी पड़ती हैं। कुछ बारते फरिवारों में हिंदिय और अंग्रेजी खिचडी बनाकर बालकों को इतना बर्मित कर दिया जाता है कि वो दोनों में से किसी का भी सही उचारन नहीं कर पाता और नहीं किसी का सबद बंडार उसका बढ़ पाता है। क्योंकि वह देखता है कि एक ही बात के लिए दो दो सब्दों का प्रियोग किया जा रहा है और मोनो वैगेनिक हर लोग के अनुसार दो बाहसाएं सीखने से केवल बाहसात्मक्त विकास में ही नहीं बलकि बालक का जो चिंतन स्तर होता है उस पर भी पुरा परभाव पड़ बाहसाएं सीखने पड़ते हैं तो यहां भी बच्चे की जो बाहसात्मक्त विकास में बलकि बताना और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो बैल बाला बटन उस पर ओल पर कर देना ताकि जो मेरी नोटिफिकेशन होगा पो में तीरी, तेंक यू